नमस्कार दोस्तों, मैं Anita Kumari और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel Tulsi plant care vlog. दोस्तों जैसे कि आप जानते हो कि मौसम चेंज हो रहा है, मौसम चेंज होने की वजह से अब हमारी तुलसी की ग्रोथ भी बदलेगी, क्योंकि कभी तो होगा कि तुलसी की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होगी और कभी तो तुलसी की ग्रोथ रुक जाएगी। आपकी तुलसी की ग्रोथ रुके ना, उसके लिए आज मैं एक fertilizer लेकर आई हूँ जिसको तुलसी में डालने से आपकी तुलसी हमेशा हरी भरी घनी बनी रहेगी। और साथ ही आप जानते हो कि दिन रात में बहुत फ़र्क पड़ गया है, एक घंटे का फ़र्क पड़ा है। पहले 5 बजे सुबह जाती थी, अब 6 बजे सुबह होती है। तो धीरे धीरे ठंड भी बढ़ेगी, जैसे जैसे ठंड बढ़ेगी वैसे वैसे तुलसी की जो ग्रोथ है उसमें रुकावट आ जाएगी, तुलसी की जो ग्रोथ है वो स्लो हो जाएगी और सर्दियों में बिल्कुल रुक सी जाती है। ठीक है, तो आज मैं एक ऐसा fertilizer आपको बताने वाली हूँ जिसको तुलसी में डालने से आपकी जो तुलसी है वो उसकी जो ग्रोथ है वो रुकेगी नहीं और आपकी तुलसी हरी भरी घनी बनी ही रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले तो आप जानते ही हो कि आपकी जो तुलसी की मंजरियां हैं उसको आपको निकाल देना है। जैसे कि आप मेरी तुलसी में मंजरियां देख रहे हो, मैंने दोस्तों अपनी तुलसी की मंजरियां आज नहीं निकाली हैं, इसलिए आप देखिए कि मेरी तुलसी की जो मंजरियां हैं कितनी ज़्यादा हो चुकी हैं। तो अभी थोड़ी देर में मैं निकालूंगी, पर उससे पहले मैं आपको fertilizer बता देती हूँ कि तुलसी में अब जैसे मौसम चेंज हो रहा है, अब सितंबर आने वाला है, ठीक है। आज मैं एक ऐसी चीज़ आपको बताने वाली हूँ जिसको तुलसी में डालने से आपकी तुलसी बड़ी तेज़ी से बढ़ेगी। तो वो चीज़ क्या है दोस्तों, आप देख सकते हो, इसे पहचानिए कि ये क्या है। बहुत लोगों ने पहचान लिया होगा, बहुत लोगों ने नहीं पहचाना होगा। दोस्तों ये है दालचीनी, ठीक है। ये एक मसाला है जिस जिसको हम पीस के वो क्या कहते हैं सब्जी में डालते हैं, या फिर कुछ लोग इसे साबुत ही सब्जी में तड़के में डाल देते हैं। डालने के बाद ये सब्जी का जो टेस्ट है बहुत अच्छा हो जाता है। और ये दोस्तों तुलसी के लिए बहुत अच्छा fertilizer है। इसको हमें तुलसी में देना कैसे है, अगर मार्च का महीना चल रहा है, मार्च अप्रैल का महीना चल रहा है, तो उस महीने में इसको देने का तरीका अलग होता है। और जैसे कि अभी सितंबर का महीना चल रहा है, तो सितंबर के महीने में ये, ये इसका जो fertilizer है वो हम अलग तरीके से देंगे। तो अलग तरीके से कैसे देंगे कि आप किसी लोटे में, गिलास में या किसी भी चीज़ में आपको सिंपल पानी ले लेना है, ताज़ा पानी ले लेना है। जैसे कि मैंने इस जार में लिया हुआ है, ये जार एक लोटे के बराबर है, कम से कम एक लीटर इसमें पानी आ जाता है। ये देखिए इसमें कम से कम एक लीटर पानी आ जाता है। तो आप कोई जार ले लीजिए, ज़रूरी नहीं है कि आपको भी एक लीटर ही पानी लेना है। आप अपनी तुलसी के अकॉर्डिंग पानी ले सकते हो, जितना पानी आपकी तुलसी में लगेगा। और ये जो दालचीनी का टुकड़ा है ना, इसको आप कोशिश करो कि तोड़कर पानी में डाल दो। पानी में डालने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि इसको 24 घंटे के लिए आपको धूप में छोड़ना है, ठीक है।
और 24 घंटे के लिए धूप में छोड़ना है। एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है कि बहुत लोग पानी को गर्म कर देते हैं, पानी को गर्म नहीं करना है। इसको क्या करना है कि डालना है, फूलने के लिए छोड़ देना। अगर आपके पास धूप नहीं है तो छाँव में अगर आप इसे रखना चाहते हो, मतलब आपके पास धूप नहीं है और उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि आप इसे छाँव में रख दो, लेकिन रखने का जो समय है वो बढ़ा दीजिए। जैसे मान लीजिए 24 घंटे के लिए आप इसको धूप में रखना चाहते हो तो 24 घंटे में सिर्फ 12 घंटे इसको धूप लगेगी और 12 घंटे ये छाँव में रहेगा। अगर आपके घर में धूप नहीं आती है तो इसको आप 2 दिन के लिए रखिए, ठीक है। 2 दिन रखने की वजह से ये जो लकड़ी है वो फूलेगी, उसका जो पूरा असर है वो पानी में आ जाएगा। और अगर आपके पास धूप है तो 24 घंटे के लिए भी रख सकते हो, ठीक है। तो रखने के बाद जब इसका पूरा असर पानी में आ जाए तब इसको आपको क्या करना है, तुलसी के अंदर दे देना है। इस फर्टिलाइज़र को आपको 15 दिन में एक बार देना है, ठीक है। 15 दिन में एक बार देने से आपकी तुलसी हरी भरी घनी हो जाएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई भी नई वीडियो लेकर आऊँ तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुँच सके, ठीक है दोस्तों। Okay bye.